श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले भैरव बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। भैरव चर्चा तीन सप्ताह से चल रहा है। आज मैं एक रहस्य खोलूंगा। मैं बहुत बार आप लोगों को बताता हूं कि साधना करने के लिए बहुत सारे मंत्रों की आवश्यकता नहीं होती है। मूलभूत रूप से सिर्फ गुरु मंत्र से ही मारन, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण जैसे सभी आभिचारिक कर्म हो सकते हैं। या किसी भी एक शक्ति को आप अगर सिद्ध कर लेते हैं, एक मंत्र को आप सिद्ध कर लेते हैं पूर्ण रूपेण, तो आपको वो शक्ति आ जाती है कि आप उसको किसी भी तरीके से प्रयोग करो। बहुत सारे मंत्र ऐसे होते हैं जो कि प्रयोग पर बेस्ड होते हैं। आपके पास मंत्र है, आपने उसको एक लिखित संख्या में जपा बिना सिद्ध किए हुए, लेकिन जो उसमें तंत्र दिया हुआ, तंत्र क्या होता है? जब यंत्र पर एक विधान के साथ आप मंत्र का जाप करते हो तो उसको तंत्र बोलते हैं। तो कुछ मंत्र ऐसे भी होते हैं जिसमें आपको सिर्फ मंत्र को सही उच्चारण के साथ एक दिए हुए गिनती पर, एक दिए हुए समय पर, एक दिए हुए स्थान पर, एक दिए हुए व्यवस्था में जाप करने से जो भी उसका फल है वो मिलता है। ठीक है, तो आज जो हम मंत्र का आपको चार पांच विधान बताएंगे। क्या क्या विधान बताएंगे? स्तंभन प्रयोग बताएंगे, मोहन प्रयोग बताएंगे, शत्रुनाशक प्रयोग बताएंगे, आकर्षण प्रयोग बताएंगे और उच्चाटन प्रयोग बताएंगे। ठीक है, सबसे पहले मंत्र सुनिए। मंत्र बहुत छोटा सा है। मंत्र है ऐम ह्रीं श्रीं ऐम श्रीं आपादु द्वारणाय ह्राम ह्रीं ह्रूम। तो ये जो ह्राम ह्रीं ह्रूम है, ये कोई भी अघोर मंत्र जब महादेव रुद्र का आता है तो उसमें ये आपको मंत्र मिलेगा ही। मंत्र एक बार सुनिए।
ऐम ह्रीं श्रीं ऐम श्रीं आपादु द्वारणाय राम ह्रीं हुम। ठीक है, ऐम ह्रीं श्रीं ऐम श्रीं आपादु द्वारणाय राम ह्रीं हुम। इसी मंत्र में और आगे जब कुछ शब्द जुड़ते हैं तो ये स्वर्ण भैरव का मंत्र हो जाता है। इसके पीछे कुछ मंत्र जुड़ते हैं तो ये बटुक भैरव का मंत्र हो जाता है, और इसी में एक बीज और जुड़ जाए तो ये महाकाल भैरव का मंत्र होता है। तो ये मंत्र जो है, ये मंत्र से आपको साधना करनी है। ठीक है, तो कैसे करते हैं साधना? अगर स्तंभन प्रयोग करना है, स्तंभन प्रयोग क्या होता है कि किसी को कहीं रोक देना। तो जो दुरात्मा है वो क्या करती है कि, कि कोई व्यक्ति अगर प्रगति कर रहा है तो उसका स्तंभन करता है, लेकिन स्तंभन का वो प्रयोग नहीं है। और जो दुरात्मा इसका किसी को क्षति पहुंचाने के लिए प्रयोग करता है उसके साथ भी वैसी ही घटना घटित होगी, थ्री फोल्ड मतलब तीन गुना। तो अपने साथ कुछ बुरा हो रहा है तो उस चीज को स्तंभित कर दो। किसी को देखो कि वो पतन की ओर जा रहा तो उसका स्तंभन करके उसको रोक दो, पैंतालीस दिन छोड़ दो और फिर अगले क्रिया करो उसके धनार्जन के लिए। तो वैसे स्तंभन करने के लिए क्या हो करना होगा, इस मंत्र को रविवार को प्रातः काल में शमशान में जाकर के दस हजार जप करना होगा। फिर जब रात्रि होगी रविवार को तो शमशान जाइए, जायफल लेकर के, जावित्री लेके, कनेर का पुष्प और इसको घी में मिला करके दशांश हवन कीजिए। तो ऐसे में शत्रु हो, मित्र हो, जिसका भी कार्य हो और जो भी आप संकल्प लेके ये जाप करेंगे उसका स्तंभन हो जाएगा। ठीक है, अब मोहिनी प्रयोग क्या हो, कब कैसे होता है इसका? मोहिनी प्रयोग भैरव मंत्र से सोमवार को होता है। तो सोमवार को दोपहर में, ठीक है, कुएं के जल से स्नान करें। कुआं का बड़ा महत्व है तंत्र में, जैसे बहते पानी का महत्व है वैसे ही कुआं का महत्व है। उसके बाद बाकी जलाशयों का उतना महत्व नहीं है। तो कुएं के जल से स्नान कर लीजिए, ठीक है, और फिर वहीं पर पानी खींच करके बाहर निकालिए, किसी लोटे को डाल के या बाल्टी को डालकर, और वहां बैठ जाइए। बैठ करके इस मंत्र का दस हजार जाप करिए, ठीक है। इसके बाद घी, भैंस का दूध और दही, इसमें फिर चीनी मिला के, शक्कर नहीं मिलाना है, चीनी मिलाना है, मिलाकर दशांश हवन हवन कीजिए। ये जो हवन कीजिएगा इसका जो भस्म होगा इसका तिलक के प्रयोग से मोहिनी की प्राप्ति होती है। मतलब आपको जो भी देखेंगे वो मोहित हो जाएंगे। हम्म फिर है शत्रुनाशक प्रयोग। ये मंत्र प्रयोग मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि कोई अगर शत्रु किसको कहा जाता है, शत्रु उसको नहीं कहा जाता है जो पारिवारिक कलेश हो, शत्रु उसको नहीं कहा जाता है जो कि व्यापार में आपको रोक रहा हो या व्यापार में आपका कॉम्पिटिटर हो। शत्रु उसको कहा जाता है जो समाज या राष्ट्र का अहित करे या जो किसी की हत्या कर दे, ठीक है। तो उसके लिए ये प्रयोग किया जाता है। तो मंगलवार को आधी रात में, ठीक है, किसी चौराहे पे आपको जाना है। तो चौराहा कैसा, वो चौराहा हम नहीं मानते हैं जो मतलब डांबर से बनता है। आपको किसी जंगल के बीच का चौराहा या किसी पगडंडी के बीच का चौराहा खोजना होगा और वहां पर जाकर के फिर से दस हजार इस मूल मंत्र का जाप करना होगा मध्यरात्रि में, ठीक है। उसके बाद थोड़ा घी, खीर, दूध का खीर बना के रखें, लाल चंदन और किसी स्त्री का केश जो ऐसे सड़क पर आपको पड़ा मिले, इसको मिला करके और संकल्प लेकर के अगर आप हवन करते हैं दशांश, तो जिस भी शत्रु के लिए आप कर रहे हैं उसका नाश होगा। इसमें एक चीज ध्यान देना, कभी भी खुद के लिए ये प्रयोग मत करना, कभी भी किसी एक व्यक्ति के लाभ के लिए ये प्रयोग मत करना, क्योंकि जब ये प्रयोग बैकफायर करता है तो इसको संभालना अच्छे अच्छों के लिए मुश्किल हो जाता है। अच्छे अच्छे तांत्रिक आपकी मदद नहीं कर पाएंगे अगर आपने किसी भी गलत प्रयोजन से, किसी भी लाभ के लिए इस प्रयोग को किया। बुधवार के दिन भैरव जी का बहुत प्रिय दिन है, रविवार की तरह, उस दिन आकर्षण मंत्र का प्रयोग होता है। इसी मंत्र को चौथे पहर में, ठीक है, घर खाली हो तो इस मंत्र का दस हजार जाप करना होता है और उसके बाद घी, चीनी, सनैला और कनेर का फूल और साथ में कुछ बिलपत्र मिला करके दशांश हवन करने से आपका जो ऑरा होता है वो इंक्रीज होता है और जो भी आपको देखेगा वो पूर्ण रूपेण आकर्षित होगा। और शुक्रवार को उच्चाटन विधि होती है, इसको जान के कोई फायदा नहीं है, किसी का उच्चाटन करना नहीं चाहिए, लेकिन शुक्रवार का दिन जो होता है उसमें संध्या में वट वृक्ष के नीचे बैठ करके आप इस मंत्र का अगर दस हजार जाप करते हैं और दूध, घी, दही और ईख का रस, गोमूत्र, खीर मिला के दशांश हवन करेंगे तो जिस पे भी प्रयोग करेंगे उसका उच्चाटन हो जाएगा। उच्चाटन का मतलब क्या होता है, मति भ्रम हो जाना, वो पागल हो जाएगा, वो घर छोड़ के चला जाएगा। लेकिन इसमें ध्यान रखना, कोई भी उलट कर्म का जो फल होता है वो उलट होता है, वो सीधा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो मैंने तीन आपको सीधे कर्म बताए। जो सीधे दिमाग के व्यक्ति होंगे वो सिर्फ उन तीन सीधे कर्मों का प्रयोग करेंगे। जो उलट दिमाग के लोग होंगे, जो जो ये ज्ञान के वीडियो से उल्टा काम करेंगे, वो उल्टा तीन गुना अपने पे लेने के लिए तैयार रहेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही। कुछ चीज़ें ज्ञान के लिए देनी होती है और उसी में ऐसे वीडियो बनाने पड़ते हैं जिसमें मारण मोहन उच्चाटन का विधान हो। जिनको ऐसा ज्ञान और चाहिए वो बेसिक साधना ग्रुप से जुड़ सकता है। नंबर है nine four three one one eight eight five eight five, या फिर डायरेक्ट बात करने के लिए कॉल मी फॉर ऐप पर Rudranath at C M four search करिएगा तो मेरा प्रोफाइल मिलेगा, उस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं। जानकारियों के लिए W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com पर आप लॉगिन करिएगा तो आपका आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। भगवान भैरव आप सभी की रक्षा करें, आप लोगों का आकर्षण का केंद्र बनाए, ऐसी मेरी कामना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।